हे गाईज मैं सुजीत और आप देख रहे हैं सुजीत नसरी गाईज आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ दो ऐसे प्लांट की बारे में जो की एनरमी एन गोल्डन रॉन्टा प्लांट है ये लो मेंटनेंस प्लांट है एक बार आपने लगा दिया तो बस टाइ ये बाद में किस तरीगे से बनता है जाके हम सब कुछ इस वीडियो में समझने वाले हैं और ये प्लांट तयार कैसे करते हैं सब कुछ इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ और गोल्डन रॉन्टा प्लांट के बारे में सेम प्रोसेस होगा दो दोनों प्लांट सेम वेसे ही है बस कलर का डिफरेंट है बाकी तो सब कुछ मैं बताने ही वाला हूँ इस वीडियो में तो वीडियो को लास तक देखना अगर आगा चैनल पर न्यूँ हो सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइचने प्रेस कर लेना जिससे आने वाली हर वीडियो को नोटिफिकेश हमारे चले भी गए है और यह जो आप ठैली देख रहे हैं यह मर गए थे कुछ प्लांट्स ऐसा थोड़ी है कि हम लोग तयार करते हैं तो मरते नहीं है अगर हम काटके लगाते हैं तो उसमें बहुत सारे मर भी जाते हैं लाइक मालो की हमने 10,000 प्लांट तयार किये जिसमे कि 1500 प्लांट्स हमारे खराब चले जाते हैं और उन्हीं की जो पोलो थिन है यह खराब हो जाती है बाद में इसको यूज में ले ले लगते हैं वो कोई रिक्कत नहीं है हम इस तरीके से आप दे सकते हो बेट के बेट तयार ही करते हैं अगर आप मेरे से लेना चाते हो तो यह प्लांट आपके लिए ओली दो रुपए का पड़ेगा दो रुपए में आपको एनर्मी प्लांट मिल जाएगा हमारे हाँ पे अगर आप कहीं दूसरी जगा पे लेते हो ते आपको पांच रुपए या फिर दस रुपए भी आपसे ले सकते हैं और जो पोलो थिन का सा खाते तो आप कटिंग से भी इस प्लांट को तयार कर सकते हैं जो कि मैंने वीडियो अलरीडी बना दी है अब लोग यह आपको दो रुपए में मिल जाएगा आप मारे यहां से आपको इस प्लांट को ले सकते हैं मैं अपना लोकेशन भी दे दूँगा तो अभी हम बात कर बेजते हैं गोलन रॉन्टा प्लांट के बारे में कि जो अभी ये तैयार ही हो रहा है अभी बहुत ही ज्यादा बढ़ा नहीं है ये बड़ी थेली मैं इसको हम 10 रुपए में बेचते हैं और अगर जैसे कि इस वाली पॉलोथिन में लोगे जैसे कि यह वाला पॉलोथिन है इस पॉलोथिन वाला हमारा जो प्लांट है हमने सेल कर दिया हमारे पास नहीं है अभी के टाइम पर अगर आप इस वाले पॉलोथिन में इस प्लांट को तो आप मारे यहां से ले सकते हूं जैसा कि अभी तक आपने देखा कि हम प्लांट को कितनी मात्रा में तयार करते हैं आपने देख लिया होगा बहुत सारा प्लांट हम लोग तयार करते हैं हमने अभी तक यह जाना क्या प्राइस होता है इनका कितने प्राइस में मिल जाते है तो अभी हम बात कर लेते हैं कि यह प्लांट का यूज क्या है अगर इस प्लांट के यूज की बात करें तो यह काफे डिजाइनिंग में आप इसको दे सकते हो कुछ भी सेफ दे सकते हो जैसे कि आप इस्क्रीन पर देख रहे हो कुछी तरीके से आप इनकी हेज बना सकते हो जो कि संथिंग आप 3-4 फूट की मैक्सिमम बहुत ही नॉर्मल हेज बना सकते हो बहुत ही बढ़िया लगती है देखने में और बाखी वह आपके उपर है आप कितने उची हेज ले जाना चाहते हो तो अभी हम बात कर लेते हैं कि इन प्लांट को और भी सेप कैसे देते हैं सेप की बात करें तो जैसे की लाइक जाली वगएर आते हैं बहुत सारे मचली या फिर हाथी डॉक्स बहुत सारी चीज़े आती हैं आप उनकी अंदर इंप्लांट को लगा के आप उनको तयार कर सकते हो बहुत भी बढ़िया तरीके से तो कुछ इस तरीके से आप इन प्लांट को यूज में ले सकते हो और सारी जानकारीं अगर मैं मिस्स गर रहा हूँ तो आप लोग कमेंट करिए कि आपको ज़रूर करके जाएगा मिलते हैं नेस्ट वीडियो में तब तक के लिए बाबा जया ही बंदे मात्रा